तो हेलो बच्चों, welcome to GK classes. I hope आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई बहुत ही अच्छी तरह से चल रही होगी। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इंटीग्रेशन का एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन लेकर आपके सामने आए हैं। आप देख सकते हैं ये टावर integral है, है ना। एक इंटीग्रेशन के ऊपर इंटीग्रेशन, ऊपर इंटीग्रेशन, ऊपर इंटीग्रेशन, ऐसे टावर बनता हुआ गया है और आपको सॉल्व करना है, बताना है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, है ना। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, वीडियो को रोक दीजिए, पहले खुद से सॉल्व कीजिए, उसके बाद सोल्यूशन देखिए आप, है ना। और ऐसे क्वेश्चन आपने डिफ्रेंशिएशन में, इनफाइनाइट सीरीज में बहुत जगहों पर किया है, है ना। बहुत जगहों पर आपने ऐसे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं जहाँ पर ऐसे कुछ लिखा रहता था, x power x power x power x power up to infinite equal to, है ना, समथिंग। तो आपने इसको सॉल्व किया होगा। तो वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से सॉल्व कीजिए, उसके बाद वीडियो को देखिए, है ना। आइए शुरू करते हैं और इसको सॉल्व करके आपको दिखाते हैं कि ऐसा इंटीग्रेशन अगर आपके सामने आ जाए तो आप कैसे सॉल्व करोगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसको आई कह दो, इसको क्या कह दो, आई कह दो। जब आप इंटीग्रेशन सॉल्व करते हो तो उसको आई बोलते हो ना, तो इसको आई कह दो। अच्छा, आई की वैल्यू कितनी है, ये लिमिट है one two x d x, फिर यहाँ से फिर स्टार्ट है, फिर स्टार्ट है, मतलब ये है कि आई की वैल्यू यही तो है, यही तो है। तो आप अगर इसको आई कह रहे हो तो इसके ऊपर जो भी है वो ऑटोमेटिक आई हो जाएगा। तो अगर ऐसा होता है तो आप लिखोगे I equal to क्या, one two x d x, और इसके ऊपर की जो वैल्यू है वो आई ही तो है। अगर आपने इस टोटल को आई कह दिया, इस टोटल को आई कह दिया, और ये टावर कहाँ तक गया, इनफाइनाइट तक गया है, तो आप ऐसे सोचो ना कि अगर आपने इस टोटल को आई कह दिया और उस टोटल में से अगर आपने एक को माइनस कर दिया, एक को हटा दिया, तब भी तो इनफाइनाइट है। अरे समुद्र में से एक लोटा पानी निकाल लोगे तो उसकी सेहत पर कोई फ़र्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। तो इस टोटल को आपने अगर इनफाइनाइट कह दिया है तो उसमें से अगर एक हटा भी दें तो क्या फ़र्क पड़ता है, वो तो इनफाइनाइट, वो तो आई ही रहेगा क्योंकि इनफाइनाइट है। तो इसमें से अगर हम इस एक को हटा लें तो भी ये क्या रहेगा, ये आई ही रहेगा। तो हमने कह दिया कि भाई यहाँ से आगे जो है वो आई है, तो ये आई हो गया। अब सिंपल सा integral है, इसको सॉल्व कर लेते हैं, है ना। तो करो सॉल्व, देखो टू एक्स का integral क्या होगा, x square by two, limit भी लग जाएगी वन टू आई, ये टू कैंसिल हो गया, आपके पास बच गया क्या, इधर आई है, I equal to, पहले I put करोगे तो हो जाएगा I square and minus one, क्योंकि यहाँ पर वन पुट करोगे तो वन का स्क्वायर वन ही होगा, है ना। इस आई को उधर लेकर चलते हैं तो I square minus I minus one equal to कितना, जीरो। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया, तो यहाँ से आप क्या करोगे, आप आई की वैल्यू निकाल लो, आप क्या करो, आप क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा दो। तो यहाँ पर माइनस बी, बी की जगह पर क्या है माइनस वन, तो minus one plus minus under root b square यानी minus one square minus four a c, four a की जगह पर वन है, सी की जगह पर माइनस वन है, अपॉन कितना आ गया भाई टू ए होता है तो टू इंटू वन हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया तो वन प्लस माइनस रूट ये हो गया वन और माइनस माइनस प्लस यानी फोर अपॉन कितना टू, तो ये हो गया one plus minus root five upon कितना टू। तो आई की दो वैल्यू आ गई, एक आई one plus root five by two और एक आई माइनस फाइव बाई टू। तो इस क्वेश्चन का दो आंसर आपको मिला है, है ना। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात आपको बताएं, आपने डेफिनेट इंटीग्रेशन के क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, अपर लिमिट लोअर लिमिट, है ना, इस तरह का क्वेश्चन बहुत सॉल्व किया है। क्या कभी भी डेफिनेट इंटीग्रेशन में एक क्वेश्चन का दो आंसर मिला है आपको? कभी नहीं मिला होगा। इसलिए इस क्वेश्चन को बताने के पीछे का रीज़न यही था कि डेफिनेट इंटीग्रेशन के अंदर भी जहाँ पर लिमिट दिए होते हैं ऐसी प्रॉब्लम में भी दो आंसर आपको मिल सकते हैं। जैसे यहाँ पर दिख रहा है आपको, एक आंसर ये है, दूसरा आंसर ये है। तो ऐसा नहीं है कि एक क्वेश्चन के दो आंसर नहीं हो सकते। हाँ, मैक्सिमम प्रॉब्लम जो होती है डेफिनेट इंटीग्रेशन की, उसमें केवल और केवल एक ही आंसर मिलता है, लेकिन यहाँ पर आपको दो आंसर दिख रहे हैं और निकाले गए हैं, प्रोसेस आप देख सकते हो, है ना। तो डेफिनेट इंटीग्रेशन में भी दो आंसर पॉसिबल हैं जब कुछ स्पेशल टाइप का प्रॉब्लम आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो ये integral आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना आगे मत जाइएगा, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें।